हेलो दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों सबसे पहले आप सभी लोगों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी लोगों को। तो दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में जिन भी लोगों का 30% से ज़्यादा है, यानी कि जो भी लोग रिजर्व हैं, रिजर्व कैटेगरी के हैं और 30% से ज़्यादा है, साथ साथ जो यूआर श्रेणी के हैं यानी कि जो जनरल कैंडिडेट हैं और 40% से ज़्यादा है, तो उनके लिए सिर्फ 4 दिन है। जी हाँ दोस्तों, किस बिना पे मैं बता रहा हूँ कि फिजिकल के लिए सिर्फ जो है दोस्तों आपकी तैयारी स्टार्ट करने के लिए सिर्फ 4 दिन है। जी हाँ दोस्तों, आपका रिजल्ट जो है आने की संभावना है 31 तारीख को। मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट दिखाना चाहता हूँ दोस्तों, जहां पर न्यूज़ चैनल्स बता रहे हैं सीधे सीधे कि जो है 31 तारीख तक जो है आपका रिवाइज आंसर की और रिजल्ट दोनों आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, यानी कि आज से बात करें तो 3 से 4 दिन ही है। ठीक है, तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं। तैयारी आप लोग स्टार्ट कर दिए दोस्तों। यहाँ पर हमने लिया है Times Now news dot com, इसके द्वारा अगर आप देखें दोस्तों तो यहाँ पर भी ये बता रहा है कि 31 जनवरी तक जो है आप सभी लोगों का जो है रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट आने की पूरी पूरी एक्सपेक्टेड संभावना, यानी कि संभावना है दोस्तों 31 जनवरी तक जो है आपका रिजल्ट आ सकता है। और भी न्यूज़ चैनल्स की बात कर लें और साथ साथ मैं बताऊंगा कि कौन कौन लोग फिजिकल के लिए पक्का तैयारी करें। तो दोस्तों नेक्स्ट जो है नव भारत का है। नव भारत ने भी यहाँ पर कहा है कि अगले जो है हफ्ते में रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना है। इसमें भी यही बोला गया है कि 31 जनवरी तक जो है आपका रिजल्ट आ सकता है। तो बहुत सारे ऐसे न्यूज़पेपर्स हैं वो बता रहे हैं कि एक्सपेक्टेड जो है 31 तारीख तक ही आपका रिजल्ट आ सकता है। तो दोस्तों ऐसे बात करें तो उसके बाद जो है आपका फिजिकल के लिए और जो है Document verification के लिए जो समय है वो निर्धारित किया जाता है रिजल्ट आने के बाद। तो दोस्तों जो है इसके बाद मान लीजिए कई लोगों का 10 दिन बाद भी हो सकता है, 20 दिन बाद भी हो सकता है और 15 दिन भी बाद हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर कौन कौन लोग एग्जाम की तैयारी करें, मतलब फिजिकल के लिए तैयारी करें, उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करूंगा रिजर्व कैटेगरी के जो भी लोग 30 से ज़्यादा हैं वो सभी लोग फिजिकल की तैयारी करें। दोस्तों देखिए चांस बहुत ही कम है कि आपको बुलाया जाए, लेकिन दोस्तों इसमें फिजिकल की तैयारी करने में आपकी क्या हर्ज है, यहाँ पर क्या गलती है अगर फिजिकल की तैयारी आप कर देते हैं। और 40% से ज़्यादा जो जिन भी लोगों का जो है पता है कि 40% से मेरा ज़्यादा डाक जाएगा या पार कर जाएगा, तो उन लोगों को फिजिकल की तैयारी करना स्टार्ट कर देना चाहिए। क्योंकि दोस्तों जो है फिजिकल की तैयारी जो है आप जानते हैं कि 4 मिनट 15 सेकंड में जो आपको दौड़ करना है, तो दोस्तों इसके लिए ऐसा कुछ नहीं है कि सभी लोग जो 31-32 साल के लोग जो भरे हैं वो फिजिकल में दौड़ ही जाएंगे या वजन उठा के वो चल ही लेंगे 2 मिनट में। ठीक है, तो 35 किलो इतना आसान नहीं है दोस्तों, तो हो सकता है कि आपको बुलाया जाए। तो दोस्तों आपके चांसेस बनते हैं, क्योंकि दोस्तों जैसा यूपीपी में हुआ है वैसा नहीं होगा, लेकिन दोस्तों ऐसा हो भी सकता है कि आपको 10 दिन या 15 दिन बाद बुलाया जाए। तो 10-15 दिन में आप जो है जल्दी से जल्दी नहीं निकाल पाएंगे, क्योंकि टाइम का जो बाउंडेशन है उसमें आपका रनिंग निकालना बहुत आसान नहीं है, बहुत कठिन भी नहीं है। लेकिन दोस्तों जो है आसान मत समझिए इसको, अभी से अगर आप तैयार रहेंगे तो नहीं भी, अगर मान लीजिए आपको नहीं भी बुलाया तो इससे कुछ जो है आपका घाटा नहीं है, बेनिफिट ही बेनिफिट है। और तैयारी आप स्टार्ट कर दीजिए, आज ही से जो है आपको स्टार्ट कर देना चाहिए या कल सुबह से आपको स्टार्ट कर देना चाहिए। दोस्तों जो है आप जो चार मिनट के ऊपर का समय दिया हुआ है तो आप एक किलोमीटर की दूरी लगभग जो है चार मिनट में तय करने की कोशिश करें। साथ ही जो पैंतीस किलो का जो आपको वजन उठाना है, ये गर्ल्स की मैंने जो कम है उनके लिए मैं यही चीज़ है, बस वजन आप कम कर लीजिएगा। तो 35 किलो का जो आपको वजन है दोस्तों वो दो मिनट में, तो आप एक मिनट में करने का प्रयास कीजिए और आराम से चलिएगा, क्योंकि एक भी बार गिर गया तो समझ लीजिएगा फिजिकल में से आप आउट हो जाएंगे, या फिर रनिंग में आप जो है बहुत तेज स्टार्टिंग में दौड़ के सोचेंगे दो मिनट में ही पार कर लूं। जो भी लोग पुलिस या आर्मी की तैयारी कर रहे हैं उनकी बात में मैं नहीं कर रहा हूं, क्योंकि वो लोग जो है रनिंग कर सकते हैं, वो लोग सोलह सौ या पाँच किलोमीटर दस किलोमीटर रनिंग बनाए तो वो बहुत आसानी से एक किलोमीटर पार कर जाएंगे। लेकिन दोस्तों मैं उनकी बात कर रहा हूं जो लोग चाहते हैं कि निकल जाए और एक्साइटमेंट में जो है दौड़, रनिंग में क्या करते हैं, एक्साइटमेंट में बहुत तेज दौड़ जाते हैं तो 500 मीटर में ही ये थक जाते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है, ज़्यादा स्लो भी नहीं दौड़ना है और ज़्यादा तेज भी नहीं दौड़ना है। चार मिनट एक दो सेकेंड में आप चाहें या दस सेकेंड में आपको कोशिश करनी चाहिए कि फिजिकल जो है रनिंग जो है मेरा हो जाए, या लास्ट लास्ट तक जो है चार मिनट दस सेकेंड तक आपका जो है एक किलोमीटर पूरा हो जाए। ऐसा कुछ सोच के चलेंगे तो आपका जरूर जरूर कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों एक लास्ट बात जो है, जो लोगों का तीस परसेंट से ज़्यादा यानी तीस नंबर से ज़्यादा जिन भी लोगों का है सौ में, अगर मैं बता रहा हूँ रिवाइज आंसर की आने के बाद आपको लग रहा है कि तीस का जो नंबर है जो लोग रिजर्वेशन वाले हैं और इसका तीस का नंबर जो है हम पार कर जाएंगे और चालीस का नंबर यूआर के जो श्रेणी के स्टूडेंट हैं वो अगर पार कर जाएंगे तो इन दोनों लोगों को जो है फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देना चाहिए मेरे हिसाब से। एक लास्ट बात जो है, जो लोगों का तीस परसेंट से ज़्यादा यानी तीस नंबर से ज़्यादा जिन भी लोगों का है सौ में, अगर मैं बता रहा हूँ रिवाइज आंसर की आने के बाद आपको लग रहा है कि तीस का जो नंबर है जो लोग रिजर्वेशन वाले हैं और इसका तीस का नंबर जो है हम पार कर जाएंगे और चालीस का नंबर यूआर के जो श्रेणी के स्टूडेंट हैं वो अगर पार कर जाएंगे तो इन दोनों लोगों को जो है फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देना चाहिए मेरे हिसाब से। तो मैं ये कहना चाहता हूँ जिन भी लोगों ने रिजर्व कैटेगरी से जो भी लोग हैं वो लोग तीस परसेंट का अगर जानते हैं कि जो है रिवाइज आंसर की आने के बाद या जो है इग्नोर सब कुछ करने के बाद तीस परसेंट की जो कैटेगरी है उसको हम पार कर जाएंगे। साथ साथ यूआर श्रेणी के जो भी स्टूडेंट जो चालीस के कैटेगरी को पार कर जाते हैं उन सभी लोगों को फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर देना चाहिए मेरे हिसाब से। जी हाँ दोस्तों, चार दिन आपके बचे हैं कि आपके रिजल्ट आने के आगे हो सकता है कि जल्दी से ये जल्दी से प्रोसीजर पार करने के लिए दस दिन बाद या पाँच दिन बाद ही फिजिकल रख दें, या फिर वहां से स्टार्ट हो जाए, आपका पीछे भी पड़ सकता है, बीस दिन बाद भी पड़ सकता है, क्योंकि लंबी तादाद है तो जल्दी से जल्द कराने का प्रयास करेंगे क्योंकि चुनाव भी आ रहा है। तो ऐसे में आप सभी लोगों को जो है फिजिकल की तैयारी स्टार्ट करना चाहिए। अगर नहीं होता तो आगे की वैकेंसी के लिए भी आप तैयार रहेंगे तो अच्छा रहेगा। तो आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास, हमारा वीडियो पसंद आया। प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कर दीजिए। मिलते हैं वीडियो में, धन्यवाद।